नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Targetwithvikash में। दोस्तों, आज आपके लिए UPSSSC forest guard का प्रैक्टिस सेट नंबर 11 लेके आए हैं। हिंदी का प्रैक्टिस सेट है, लेकिन ये आपका प्रैक्टिस सेट जो है नए पैटर्न पर आधारित, क्योंकि ये समसामयिक घटना चक्र की जो आपके प्रीवियस ईयर के पेपर आपके जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे गए थे, अभी तक UPSSSC में जितने भी आपके हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए उसी में से आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बन रहे हैं वो आपके क्वेश्चन इसमें लिए गए, जो आपके फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्वेश्चन। इसलिए आप लोग पूरा पेपर सॉल्व कीजिएगा और आप लोगों को इसमें से एक भी क्वेश्चन स्किप नहीं करना है, ठीक है। फिर आप अपने बताइए कि इसमें क्वेश्चन आप कितने क्वेश्चन सही कर रहे हैं। ये 50 क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं। कितने क्वेश्चन लिए गए हैं आपको इसमें बता दें, आपके इसमें 50 क्वेश्चन लिए गए हैं, ठीक है। 50 क्वेश्चन में से आप कितने सही कर रहे हैं ये आप कमेंट करके बताइएगा। आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं, किसी कारणवश स्किप कर देते हैं, क्योंकि मैं कुछ टेस्ट के क्वेश्चन का होमवर्क देता हूँ तो इसमें कुछ ही बच्चे जो हैं वो उस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और कमेंट करते हैं, ठीक है। तो कृपया आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि आप, क्योंकि आप लोग अच्छा कंटेंट छोड़ देंगे, आपका मान लीजिए एक नंबर या इसमें एग्जाम में मिस हो गया ना, तो आपके लिए एक भी नंबर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इसलिए आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए दोस्तों, आते हैं आपके फर्स्ट क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको दिखा दें क्या है, आपका पैराग्राफ दिया गया है, इसमें आपका लिखा हुआ है कि प्रश्न संख्या 1 से 3 तक के आपके क्या है, गद्यांश को पढ़कर आपके प्रश्न उत्तर देने हैं। तो आप लोगों के लिए ये पेपर क्वेश्चन नंबर 1 से 3 तक आपको होमवर्क में करना है। इसकी PDF भी आपको मिल जाएगी, नीचे Telegram link दिया होगा उसमें मिल जाएगी। तो इसलिए आप लोग पूरा पैराग्राफ देख लीजिए, ठीक है। आप लोग वीडियो रोक के आप लोग आराम से देख लीजिएगा और इसके तीनों क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को कमेंट में देने हैं, ठीक है। तीनों क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 3, तीनों क्वेश्चन मैंने आपको दिखा दिए। इन तीनों के क्वेश्चन आप लोग वीडियो रोक के आप देख सकते हैं। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर दीजिए आप लोग। हिंदी में वर्णमाला की संख्या कितनी होती है? तो बताइए आप लोग, सभी लोग बताइए कि हिंदी में वर्णमाला की संख्या कितनी है। तो आप लोग याद रखिए 52, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। अब गिरीश में कौन सी संधि है, बताइए गिरीश में कौन सी संधि है, ये आपको बताना है। तो आप लोग रट लीजिए दीर्घ संधि, कौन सी, दीर्घ स्वर संधि है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसमें। निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण है? देखिए अगर आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन का आंसर आ रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा, ठीक है। और जितने भी अभ्यर्थी इस चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें, और आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल ही ना भूलें। निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण है, इसमें आपको बताना है गुणवाचक विशेषण कौन है। तो आपका यह ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, पीला, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है। अन्वय का संधि विच्छेद है, यानी कि ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 7 का आपका संधि विच्छेद बताना है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, अनु प्लस अ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है? इसमें आपको पुल्लिंग शब्द बताना है। तो आपका जो पुल्लिंग शब्द कौन सा होगा? कास्ट जितने लोग कर रहे हैं आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जितने लोग कर रहे हैं उसका सही है सभी लोगों का, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसमें सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? इसमें बताना है किस शब्द की जो वर्तनी है आपकी शुद्ध है। तो अहल्या, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए, कौन सा ऑप्शन नंबर ए सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर दस की, सामान्यतः जहां वाक्य की गति अंतिम रूप से ले ले विचार के तार एकदम टूट जाएं, वहां किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? तो यहाँ पे बताना आपको किस विराम चिन्ह का प्रयोग होगा। तो यहाँ पे आपका प्रयोग होगा पूर्ण विराम का। किसका? पूर्ण विराम का। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। निम्न, अब ये बताइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर देना है आप लोगों को। हाँ, अगर आप लोगों को आंसर आता है किसी भी क्वेश्चन का तो आप लोग अपना आंसर चेक भी कर सकते हैं यहाँ पे जो हम बताएंगे, और आप लोगों को अगर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर दे सकते हैं, ठीक है। हिंदी व्याकरण में संज्ञा के मुख्यतः कितने भेद हैं? तो बताइए कितने भेद हैं संज्ञा के? तो पांच रट लीजिए, कितने हैं? पांच हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। हाँ, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, निम्नलिखित में से किस शब्द में जातिवाचक संज्ञा है? तो इसमें बताना है किसमें जातिवाचक संज्ञा है। तो आपका जुलाहा जो है कैसा है? जातिवाचक संज्ञा। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, देखो क्वेश्चन नेक्स्ट कराएंगे अभी लोग, आप लोग जाइएगा कहीं नहीं। ये आप लोग जितने भी नए अभ्यर्थी हैं उनके लिए है कि नए अभ्यर्थी जितने लोग हैं वो लोग सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ठीक है, सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो आप अपलोड तो आपको मिल सके आसानी तक। बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से हम्म निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अपूर्ण भूतकाल का है? तो इसमें बताना है आपका कौन सा वाक्य अपूर्ण भूतकाल का है। तो आपने पढ़ देखा होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सुरेश गीत गा रहा था, तो ये आपका अपूर्ण भूतकाल का है, गा रहा था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन स्त्रीलिंग शब्द है? कौन स्त्रीलिंग शब्द है? तो इसमें बताना स्त्रीलिंग शब्द कौन है? सभा। कौन? सभा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। लता का बहुवचन है, लता का बहुवचन है, बताइए सभी लोग, लताएं। हाँ, जितने लोग ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं वो लोग सही हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए वाले सही हैं। हाँ, वह भूख से बेचैन है, इस वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? ठीक है, इस वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? देखो कम समय में आपके ज़्यादा क्वेश्चंस कराएंगे, इसलिए आप लोगों को परेशान नहीं होना है, पूरा वीडियो देखना है, स्किप बिल्कुल नहीं करना है, और अपने आप को चेक करके कोई नए पैटर्न पर आधारित है और वो क्वेश्चन इसमें लिए गए जो आपके कई बार एग्जाम में आए हुए हैं क्वेश्चंस, वो क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं, ठीक है। तो इसलिए आप लोग सॉल्व जरूर करिएगा। अस्सी नंबर का पेपर आप लोगों का आ रहा है, अस्सी नंबर हिंदी का है, ठीक है। हाँ, इसमें पचास क्वेश्चन दिए गए हैं, पचास में आपको बताना है कितने सही हो रहे हैं। हाँ, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाए? ऑप्शन नंबर जितने लोग बी कर रहे हैं कर्ण कारक उनका सही है, ठीक है। प्रयोग के अनुसार चिन्ह में सर्वनाम के कितने भेद हैं? बताइए कितने भेद हैं? सत्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर देना। हाँ, छः, जितने लोग छः कर रहे हैं उनका सही है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा निश्चयवाचक सर्वनाम है? कौन सा निश्चयवाचक सर्वनाम है? सभी लोग अपना अपना आंसर दें। हाँ, यह बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर बी जितने लोग आंसर कर रहे हैं उनका सही ऑप्शन नंबर बी। हाँ बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें उन्नीस नंबर की। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? इसमें आपको अशुद्ध बताना है। तो अशुद्ध आपका साफ शब्द दिख गया आपको भीष्म है। कौन सा? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, थोड़ा पानी, थोड़ा पानी में थोड़ा शब्द किस प्रकार का विशेषण है? तो ये बताना है आपका किस प्रकार का विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण है कि सर्वनामिक है कि गुणवाचक है परिणाम। तो परिणाम आपको बता रहा है, परिणाम बोधक है। कौन सा परिणाम? थोड़ा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम्म, जो धातु संज्ञा या विशेषण से बता बनती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे आप क्या कहते हैं? हाँ, आप किस नंबर का, इक्कीस नंबर का नाम धातु कहते हैं। क्या है? नाम धातु। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? किस वाक्य में सकर्मक का क्रिया का प्रयोग हुआ है? तो ऑप्शन नंबर डी, विपदा मुझे घबराती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तेईस नंबर पे आ जाइए। आम खाया जाता है वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो आम खाया जाता है वाक्य में कौन सा वाच्य है आपको बताना है। तो आपका क्रमवाच्य ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम्म, राम खाता होगा वाक्य में वर्तमान काल का कौन सा रूप है? बताइए, इसमें वर्तमान काल का कौन सा रूप है? हम्म, संदिग्ध। हाँ बिल्कुल संदिग्ध वर्तमान काल, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अधिकरण कारक का विभक्त चिन्ह है। अधिकरण कारक का विभक्त चिन्ह कौन सा है? सभी लोग बताइए। एक अधिकरण का, हाँ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? में हो जाएगा। ठीक, सही है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, सामान्यतः अव्यय के कितने भेद होते हैं? बताइए। आप लोग देख रहे होंगे इसमें बहुत ज़्यादा सभी के भेद पूछे गए हैं और आपके एग्जाम के से कई बार रिपीट भी होते हैं, अधिकतर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप लोग रट लीजिएगा या पेन और कॉपी उठा के नोट कर लीजिएगा, वरना मैं इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, हाँ पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी। ऑप्शन नंबर डी से चार भेद होते हैं। कितने? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, किस समास में पूर्व पद प्रधान होता है? बताइए, किस समास में पूर्व पद प्रधान होता है? सत्ताईस नंबर क्वेश्चन की बात करें तो अव्ययी भाव, कौन सा? अव्ययी भाव, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। भरोसे में शब्द का प्रयोग है, भरोसे में शब्द का प्रयोग है संबंध बोधक, हाँ संबंध बोधक, ठीक है, संबंध बोधक। हम्म। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं? उनतीस नंबर फूल आपका क्या है? तत्सम नहीं है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? इसमें बताना है कौन सा शब्द तद्भव नहीं है। हम्म। आप चेक करिए इसमें कौन सा तद्भव नहीं है। तीस नंबर का, हाँ तो वचन आपका क्या है? तद्भव नहीं है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, परा उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं किया गया है? इसका आंसर बताना है आप लोगों को। तो किस शब्द में नहीं किया गया है परा शब्द का? तो आप परा उपसर्ग से पर, परिधि परिधि में, किसमें? परिधि में नहीं किया गया। पराजय में, परा इसमें किया गया है, पराक्रम में किया गया है, पराभव में किया गया है, ठीक है, भय में, भव हाँ। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका। नेक्स्ट, मिठास में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? देखिए आपका इसी लेवल का पेपर आएगा आप, और आप लोग अच्छे कंटेंट के क्वेश्चन लिए गए हैं। आप लोगों को जीके जीएस की भी अच्छे लेवल के प्रैक्टिस कराए जा रहे हैं। आप लोग बिल्कुल आप बने रहिएगा, जितने भी नए अभ्यर्थी सब्सक्राइब जरूर कर लें, वरना आपको पछताना पड़ जाएगा, क्योंकि आपको अच्छे कंटेंट के बहुत ही मेहनत करके हम लोग क्वेश्चन ढूंढ के लाते हैं आपके लिए, ठीक है। हाँ, तो मिठास में प्रत्यय का प्रयोग किया गया, बताइए किसका किया? मिठास आस का, किसका? आस में आस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, मिठास, ठीक है। हाँ, दरवाजा बताइए, दरबार, सॉरी दरबार किस भाषा का शब्द है? दरबार किस भाषा का शब्द है? तो आप लोग फारसी भाषा, किसका, जितने लोग फारसी कर रहे हैं उनका बिल्कुल सही है। हाँ, यहाँ पे कुछ जानकारी आप लोगों को देना है मुझे, ठीक है, आप लोग जरूर इसको देखिएगा, एक बार इसकी जानकारी ले लीजिए आप लोगों को, मैं यहाँ पे जानकारी दे दूँ। हम्म। देखिए, ज्वाइन our Telegram channel, यहाँ पे जितने लोग भी, जितने अभ्यर्थी हैं जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है, क्योंकि आप लोगों को अच्छे से अच्छा कंटेंट इस पर प्रोवाइड किया जाएगा, आप लोग वेट करिएगा क्योंकि आपके लिए कंटेंट तैयार किया जा रहा है, ठीक है। Forest guard, special forest guard वाले हैं, ठीक है, उनके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट तैयार किया जा रहा है। आप लोग जब पेपर देने जाएंगे उसमें से खुद आप मेरे कंटेंट चेक करेंगे तो आपको पता लगेगा कि मेरे कंटेंट से अधिक से अधिक क्वेश्चन आपके फंसे हैं। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। और जिन्होंने अभी ये फॉरेस्ट गार्ड का WhatsApp group नंबर है, ठीक है, जिन्होंने नहीं अभी ज्वाइन किया वो मैसेज कर सकते हैं, लिंक से नहीं ओपन हो रहा तो आप लोग मैसेज कर दीजिए, मैं उसमें ज्वाइन कर दूंगा, ठीक है। आप लोग इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं सभी लोग, ठीक है। हाँ हाँ, आठ सौ पैंतालीस चालीस सात सौ चौरानवे ये नंबर है, ठीक है। इसी नंबर पे आप लोग मैसेज कर सकते हैं, WhatsApp group में जुड़ सकते हैं, फॉरेस्ट गार्ड का ग्रुप है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। जिस शब्दों की व्युत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें कहा जाता है, तो उन्हें क्या कहा जाता है? चौंतीस नंबर का आंसर बताना है। हाँ, तो उन्हें आपका देशज कहते हैं, क्या? देशज, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण शब्द है? निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण शब्द है? नागरिक, बिल्कुल सही। जितने लोग सी आंसर कर रहे हैं नागरिक, भाई एक बार लाइक कर दीजिएगा, आप लोग लाइक जरूर करिए। लंबोदर में कौन सा समास है? लंबोदर, बिल्कुल सही, रट रखा होगा, बहुब्रीहि समास, लंबा है जिसका उधर है लंबोदर, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा पदबंध नहीं है? ठीक है, तो कौन सा संज्ञा पदबंध नहीं है? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही, ऑप्शन हम्म शेर के समान बलवान। हाँ बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर डी जितने लोग करें सही है। निम्नलिखित में से मिश्रित मिश्र वाक्य है, इसमें बताना आपको मिश्र वाक्य कौन सा है। सभी लोग ऑप्शन नंबर डी मैं पढ़ दे रहा हूँ, ठीक है। जो ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। हाँ आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। उनतालीस नंबर में क्या है, देखो आपको बता दें कि या रा ला वा, ठीक है, इसको आपको क्रम से लगाना है। मैं आपको क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, आपको क्रम से देख लगाना है इसमें कि आपका एक सेंटेंस कंप्लीट होगा कौन सा। तो यहाँ से स्टार्टिंग करना है आपका कि भारत देश जैसे, भारत देश जैसे हो सकता है, ठीक है। तो आपको यहाँ बताना है कि किस क्रम से आपको सेंटेंस मैच करेंगे कि आपका एक कंप्लीट सेंटेंस बन जाएगा। तो यहाँ पे ये आपको बताना है। तो मैं आपको ऑप्शन दिखा दूँ यहाँ पे, हाँ ये ऑप्शन आपके दिए गए हैं, ठीक है, ये ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, भारत जैसे है, फिर यहाँ से आपको ये ऑप्शन है। तो मैं इसका राइट आंसर आपको बता दूं, बिल्कुल हाँ, जितने लोग ला वाले करेंगे, ला पहले रहेगा आपका, ला पहले रहेगा, फिर या, फिर रा, फिर वा। हाँ ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हम्म, चालीस नंबर क्वेश्चन कराएं, हाँ चालीस नंबर क्वेश्चन आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? कौन सा वाक्य अशुद्ध है इसमें बताना है चालीस नंबर में। बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, हाँ अशुद्ध है, सही कर रहे हैं आप, ठीक है। देखिए आप लोग जुड़ते रहिएगा और अधिक से अधिक कमेंट भी करिएगा, ठीक है। अगर किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम लग रही है, कुछ भी अगर आपको लग रहा है किसी टॉपिक की आपको अधिक अत्यधिक आवश्यकता है, तो आप लोग कमेंट करिए, मैं उस टॉपिक की क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। पुरंदर किसका पर्यायवाची शब्द है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग रट लीजिएगा, क्रॉस कर ले, बहुत ही ज़्यादा। पुरंदर, पुरंदर हाँ इंद्र का है, बिल्कुल सही, इंद्र का कई बार पूछा गया है, इंद्र का। आप लोग रट रखे, महारथी हो गए हिंदी में, हाँ ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा गौ शब्द का अर्थ नहीं है? कंपटीशन बहुत हाई है भैया, कंपटीशन देखो पढ़ना पड़ेगा। देख रहे हैं बच्चे कह रहे हैं कि मेरे पचास में उनचास सही हो रहे हैं, अच्छा उनचास सही होंगे, ये ये बता रहे हैं उनचास सही होंगे, चलिए ठीक है, बिल्कुल बढ़िया है, पचास में पचास सही हो, हमारा आशीर्वाद आपके साथ में है, हम्म लगे रहो। हाँ बयालीस नंबर का आंसर बताओ। चतुर, हाँ बिल्कुल सही, चतुर, आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, हाँ ऑप्शन नंबर डी सही है। हम्म, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द युग्म सही नहीं है? तो बताइए कौन सही नहीं है? हाँ कौन सा युग्म सही नहीं है बताना है, तैंतालीस नंबर का। अल्पज्ञ बहुज्ञ ये तो सही है, अस्त उदय ये भी सही है, आय व्यय ये भी सही है, बचा क्या ऑप्शन नंबर डी, ये गलत है आपका, ठीक है। जो सब कुछ जानता है, जो सब कुछ जानता है वाक्य के लिए सार्थक शब्द है, बताइए कौन सा? सब कुछ जानने वाला, सब कुछ जानता है कौन?
चवालीस नंबर क्या कहेंगे उसे? सर्वज्ञ, बिल्कुल सही, सर्वज्ञ सब कुछ जानता है। हम्म। अंधे की लकड़ी, देखो बहुत सरल आया है आपके लिए क्वेश्चन। अंधे की लकड़ी एकमात्र सहारा, ठीक है, अंधे की लकड़ी एकमात्र सहारा, ठीक है। ऑप्शन को देखो, जो आपने रट रखा है वो अलग है, ठीक है। ऑप्शन को पहले देख लेना कि ऑप्शन किस टाइप के दिए गए, उसी टाइप से करिएगा, ठीक है। करुण रस का स्थायी भाव क्या होगा बताइए, सभी लोग बताइए, कमेंट करिए इसका। रस आप लोगों ने स्थायी भाव सभी के रट रखे होंगे, हाँ सभी के बताइए करुण रस का स्थायी भाव क्या होगा। जितने लोगों को आता है कमेंट करिए, लिख के कमेंट करो जो भी हो रहा है। रति है, हास है, क्रोध है, शोक है, क्या है? शोक, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। हाँ ऑप्शन नंबर सी जितने लोग करें उनका सही है। सैंतालीस नंबर की बात कर लें, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द, सॉरी, कौन सा शब्दालंकार का भेद नहीं है? इसमें आपको बताना है कौन सा शब्दालंकार भेद का भेद नहीं है। तो उपमा जितने लोग कर रहे हैं उनका सही है। हाँ हाँ उपमा ही है, हाँ सही, उपमा ऑप्शन नंबर डी जिनका जितने लोग कर रहे हैं सही है। भिन्नार्थक शब्द का चयन कीजिए, इसमें आपको भिन्नार्थक शब्द का चयन करना है। बताइए, पावक, अनल, कृषाणु, अनिल। अनिल आपका भिन्न है, ठीक है, ये आपके एक तीनों एक ही जैसे पर्यायवाची हैं, ठीक है, और ये आपका भिन्न है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन है, कौन सा है बताइए। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? प्री प्रवास, बिल्कुल सही, प्री प्रवास ऑप्शन नंबर बी। बहुत अच्छे, आप लोग अच्छे क्वेश्चन, आप लोगों की तैयारी बढ़िया चल रही है, आप लोग इस तरीके से लगे रहिए, ठीक है। मैं आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करूँ, प्रोवाइड कराऊंगा। हाँ बिल्कुल सही, आप लोग फिफ्टी नंबर का आंसर दीजिए सभी लोग। देखिए आप लोगों के लिए मैंने क्या किया है, क्वेश्चन नंबर एक से तीन तक पैराग्राफ का है क्वेश्चन, पैराग्राफ पढ़ के आप लोग उसको सॉल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में देने तीनों क्वेश्चन के सभी लोगों को। हाँ जी, तैयारी अगर आप अपने साथ गद्दारी नहीं करें तो तीनों क्वेश्चन का आंसर देंगे, ये समझ लीजिए। हाँ तैयारी अगर अच्छी है। हिंदी के किन ध्वनियों का, ध्वनियों को अयोगवाह कहते हैं? किसको कहते हैं? बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी को, अनुस्वर एवं विसर्ग को। ऑप्शन नंबर सी जितने लोग कर रहे हैं उनके से आप लोगों को इसका PDF भी मिल जाएगा, ठीक है, आप लोगों को इसका PDF भी मिल जाएगा। देखिए आप लोग क्या करिएगा, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर लें सबसे पहले, ठीक है, और आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर दें, ठीक है, जितना शेयर करेंगे और जितने नए अभ्यर्थी हैं सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों को नीचे Telegram link दिया गया है, WhatsApp group लिंक दिया गया है और नंबर भी दे दिया गया है, दोनों दे दिए जाएंगे। आप लोग उस पर आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जो मैंने कमेंट के लिए टेलीग्राम पे भी छोड़ रखा है, टेलीग्राम पे भी आप कमेंट कर सकते हैं और WhatsApp group पे भी कर सकते हैं। आप लोगों के लिए सिर्फ फॉरेस्ट गार्ड स्पेशल के लिए बनाए गए हैं दोनों चीज़ें, ठीक है। इस पर आपको कुछ थोड़ा वेट करना पड़ेगा अभी, आप लोगों को अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। हम्म, तैयारी चल रही है, पूरी तैयारी चल रही है, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ में। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।